दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं tata motors के बारे में। tata motors के अंदर आज आपको काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और सुबह मार्केट ओपन होने के पहले ही हमने हमारे Telegram Channel पर जो प्राइस एक्शन स्टॉक्स आपके साथ शेयर किए थे, उसमें हमने आपको tata motors के लिए भी रिकमेंड किया था। और जितने भी हमारे यहाँ पर फैमिली मेम्बर्स ने tata motors के अंदर आज के दिन इंट्राडे सेशन किया है या फिर उन्हें डिलीवरेबल बेस पर खरीद के रखा है, उन्हें काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिटर्न्स भी आज के दिन देखने को मिला है। tata motors की अगर बात करें तो tata motors के पीछे कुछ बड़ी वजह भी निकल कर आ रही है, जिसके कारण उसके अंदर आज आपको इतनी बड़ी तेज़ी देखने को मिली है। सारी चीज़ों को डिटेल में जानेंगे। उसके पहले यदि आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram Channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और हर दिन बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठा सकते हैं प्राइस एक्शन स्टॉक्स का। आज जो मॉर्निंग सेशन में आपको दो प्राइस एक्शन स्टॉक्स बताए गए थे, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ tata motors के अंदर ही आपको तेज़ी देखने को मिली है। जो एक और प्राइस एक्शन स्टॉक्स बताया गया था आपको, जो कि पीवीआर, उसके अंदर भी आपको लगभग दो परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी। तो यहाँ पर हम आपको ये भी रिकमेंड करते हैं कि कब आपको प्रॉफिट बुक करके बाहर हो जाना है जब आपने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट इंट्राडे के हिसाब से किया है। तो साथ ही साथ tata motors का जो तीन सौ दस रुपये का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, उसे भी tata motors ने लगभग एक बज के इकतीस मिनट तक यहाँ पर अचीव कर लिया था। तो वो भी हमने आपको हमारे Telegram Channel से अपडेट कर दिया था। अब बात कर लेते हैं आज के कुछ ट्रेडिंग सेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। तो आज का अगर आप tata motors का ट्रेडिंग सेशन का चार्ट भी देखेंगे तो आज शेयर तीन सौ चार रुपये पचास पैसे पर ओपन हुआ, तीन सौ पंद्रह रुपये सत्तर पैसे का इसने हाई बनाया और तीन सौ चार रुपये का इसने लो बनाया। अगर प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो tata motors की प्रीवियस क्लोजिंग तीन सौ दो रुपये पिचहत्तर पैसे की है और आज काफ़ी अच्छे खरीदारी आपको tata motors के अंदर देखने को भी मिली। tata motors को काफ़ी टाइम से हम कवर करते आ रहे हैं और साथ ही साथ में tata motors जब 250, 240 के आसपास ट्रेड कर रहा था तब भी हमने आपको इसके अंदर खरीदने की सलाह दी थी। साथ ही साथ अगर हम tata motors के 52 वीक के हाई की बात करें तो 3 मार्च 2021 के दिन tata motors ने अपने 52 वीक के हाई को अचीव किया था, जो कि थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन रुपीज़ का था। तो अब यहाँ पर जो tata motors के, जैसा कि आपको पता है कि tata motors के फाइनेंशियल रिजल्ट 18 मई 2021 को डिक्लेयर होने वाले हैं, तो डेफिनेटली मैं यह कहना चाहूँगा कि वहाँ से आपको और अच्छी यानी कि बड़ी रैली देखने को मिल सकती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑटो सेक्टर की कंपनी में tata motors के अंदर ही आज आपको तेज़ी देखने को मिली। निफ्टी ऑटो को भी अगर आप चेक करेंगे तो काफ़ी अच्छे मूवमेंट आपको निफ्टी ऑटो के अंदर भी देखने को मिले हैं। साथ ही साथ अगर हम एक्सपर्ट की सलाह मानें तो एक्सपर्ट्स ने भी यहाँ पर tata motors को लेकर बाय की रिकमेंडेशन दी है।
जो कि हमने लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर भी किया था और आपको 10 मई के टारगेट भी बताए थे, यानी कि आज के दिन के जिसमें tata motors के आज के तीन सौ दस रुपये के टारगेट एक जानी मानी ब्रोकरेज फर्म कोटक सिक्योरिटीज़ की तरफ से निकल कर आए थे। तो डेफिनेटली ये टारगेट आपको डेढ़ बजे तक ही अचीव होते हुए देखने को मिले थे। इसीलिए हम कहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको शेयर मार्केट से जुड़ी सारी अपडेट हमारे चैनल से मिलती रहे। इसी के साथ में tata motors ने जो यहाँ पर अपने पैसेंजर व्हीकल्स की प्राइस को हाइक कर दिया था 1.8% से, जो कि 18 मई से एप्लीकेबल हो गया था। तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स यहाँ पर बहुत पैनिक भी हो रहे थे कि इस न्यूज़ का इम्पैक्ट नेगेटिव यहाँ पर tata motors के देखने को नहीं मिले। तो हमने यहाँ पर आपके लिए वीडियो बनाकर बताया भी था कि इससे शेयर होल्डर्स को तो बेनिफिट ही मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर प्राइस हाई होगी तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर भी आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा और ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर बढ़ता है तो डेफिनेटली वहाँ से आपको नेट प्रॉफिट के अंदर भी काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। हालांकि कोविड की वेव के वजह से जो यहाँ पर कोविड की सिचुएशन चल रही है उसके कारण ऑटो सेक्टर के ऊपर बहुत बुरा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसका इम्पैक्ट सिर्फ tata motors के ऊपर देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अगर हम दूसरी ऑटो सेक्टर कंपनियों की भी बात करें, हीरो की बात करें या और किसी ऑटो सेक्टर कंपनी की बात करें, तो सभी के अंदर आपको सेम सिचुएशन देखने को मिल रही है। सभी की यहाँ पर सेल्स के अंदर बहुत ज़्यादा डिक्लाइन यानी कि डाउनवर्ड के रेशो देखने को मिल रहे हैं। इन सब के बावजूद शेयर मार्केट के बिग बुल कहे जाने वाले राकेश झुनझुनवाला की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आई है tata motors को लेकर, आइए उन्हें जान लेते हैं। Tata Motors Rakesh Jhunjhunwala has recently changes his stake in 12 portfolio stocks, but he continued with conviction in the rest of the stocks that includes Tata Motor shares. यानी कि टाटा राकेश झुनझुनवाला जो कि यहाँ पर बिग बुल कहे जाते हैं शेयर मार्केट के, वो सही समय आने पर हर एक शेयर्स के अंदर डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग कर देते हैं। और अगर मैं tata motors की भी बता, बात आपको बताऊं तो राकेश झुनझुनवाला ने tata motors के अंदर भी सौ रुपये से नीचे से यहाँ पर फ्रेश एंट्री ले रखी है। काफ़ी ज़्यादा शेयर्स यहाँ पर उन्होंने बाय कर रखे हैं, तो उन्हें काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट भी मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने tata motors के स्टेक को यहाँ पर कंटिन्यू किया है। इसका सिर्फ एक ही यहाँ से हम ऑब्जेक्ट निकाल सकते हैं कि उन्हें पता है कि आने वाले टाइम में इस शेयर्स के अंदर और ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है। Irrespective of the bearish perspective in the auto sector, the Warren Buffett of India remained invested in the auto stock with the same 1.29% in the Tata Group company. Like Rakesh Jhunjhunwala holdings in Tata Motors, market expert too have expected some bullish trend in this auto stock in immediate short term to medium term horizon. यानी कि शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म की भी बात करें अगर, तो यहाँ से भी tata motors के अंदर बुलिश कैंडल्स देखने को मिल रहे हैं। They gave buy tag to Tata Motors stock irrespective for the rising fresh COVID-19 cases in India.
यानी कि अगर हम tata motors की बात करें तो यहाँ पर जितने भी एक्सपर्ट्स की तरफ से यहाँ पर tata motors की अपडेट निकल कर आ रही है, उनकी तरफ से यही न्यूज़ निकल कर आ रही है कि tata motors के अंदर अगर आप फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं तो 300 से 305 रुपये के लेवल के बीच में यहाँ पर फ्रेश एंट्री बना सकते हैं और यहाँ पर तीन सौ बत्तीस रुपये का टारगेट यहाँ से लगाकर चल सकते हैं। साथ ही साथ टू एटी सेवन रुपीज़ का इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जिसका आप यहाँ से टारगेट लेकर चल सकते हैं, यानी कि स्टॉप लॉस लगाकर चल सकते हैं। जीसीएल सिक्योरिटीज़ के रवि सिंघल का यहाँ तक कहना है कि बढ़ते कोविड 19 के मामलों का असर टाटा ग्रुप के ये शेयर पर बहुत ज़्यादा पड़ चुका है। tata motors टाटा ग्रुप की बड़ी कंपनी है जिसके फंडामेंटल्स काफ़ी मजबूत है। एक बार कोविड 19 का दबाव कम होते ही यह भारतीय बाजार का सबसे तेज़ी से ऊपर तरफ मूव करता हुआ शेयर होगा, लेकिन अभी हमें इस शेयर में कुछ और कंसोलिडेशन का इंतज़ार करना चाहिए। निवेशकों को सलाह कि वह tata motors में दो सौ अस्सी रुपये के आसपास तीन सौ चालीस रुपये के शॉर्ट टर्म लक्ष्य के लिए और तीन सौ सत्तर रुपये के मध्यम अवधि के लक्ष्य के लिए छः महीने के लिए खरीदारी करें। साथ ही साथ एसएमसी को मुद्रित गोयल की tata motors में शॉर्ट टर्म में खरीद की सलाह है। उनका कहना है कि इस शेयर्स में वर्तमान लेवल पर टू एटी सेवन रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ तीन सौ बत्तीस रुपये के लक्ष्य के लिए खरीदारी करना चाहिए। यदि आपने tata motors के अंदर फ्रेश एंट्री बना रखी है और कल अगर थोड़े बहुत करेक्शंस भी देखने को मिलते हैं आपको, तो कुछ लेवल्स का आपको मैं यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा जिनका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर कहना चाहूँगा वेट करिए, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ लेवल्स के बारे में जिन्होंने यहाँ पर tata motors के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री ले रखी है, उनको लेवल्स का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। यहाँ से जो स्टॉप लॉस निकल कर आ रहे हैं वो पहला stop loss two seventy four rupees sixty पैसे का निकल कर आ रहा है, second stop loss two fifty five rupees का है and third stop loss two thirty का है। ये सारे स्टॉप लॉस लॉन्ग टर्म के लिए है। अगर मैं शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस बताऊं तो टू एटी सेवन रुपीज़ का स्टॉप लॉस आपको यहाँ से लेकर चलना है। साथ ही साथ अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर जो मिड टर्म के रेजिस्टेंस निकल कर आ रहे हैं tata motors के, पहला रेजिस्टेंस तीन सौ उन्नीस रुपये पाँच पैसे का है, दूसरा रेजिस्टेंस तीन सौ चौवालीस रुपये पच्चीस पैसे का है, जो कि आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद में देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ रेजिस्टेंस थर्ड की बात करें तो तीन सौ तिरसठ रुपये पचास पैसे का है। आज की अगर हम tata motors की वॉल्यूम को भी एनालिसिस करें तो tata motors के अंदर डिलीवरेबल बेस काम वापस आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पर डेफिनेटली रिजल्ट तक का वेट करना चाहेंगे, क्योंकि क्वार्टर फोर के अंदर आपको यहाँ पर जो सेल्स के फिगर निकल कर आए थे tata motors की तरफ से जनवरी, फरवरी और मार्च के, वो काफ़ी यहाँ पर चौंकाने वाले थे। पिछले नाइन इयर्स के अंदर सबसे ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको अभी ही देखने की उम्मीदें लगाई जा रही है। तो यहाँ पर अगर आप क्वांटिटी की भी तरफ नज़र मारेंगे तो लगभग साढ़े चार करोड़ क्वांटिटी आज एनएसई के अंदर आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिली है और ये डाटा तो सिर्फ तीन बजे तक का ही यहाँ पर अपडेट हुआ है। इसी के सामने अगर आप डिलीवरेबल बेस क्वांटिटी को देखेंगे तो लगभग एक से सवा एक परसेंट के करीबन की आपको यहाँ पर डिलीवरेबल बेस क्वांटिटी भी देखने को मिल रही है। साथ में अगर परसेंटेज वाइज बात करें तो लगभग 27.67 परसेंट यहाँ पर डिलीवरेबल बेस काम हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि tata motors के अंदर यहाँ पर सिर्फ हम हर एक अपडेट को शेयर करते हैं, बल्कि साथ ही साथ आपको जो प्राइस एक्शन स्टॉक्स बताए जाते हैं Telegram Channel पर, उसके अंदर भी काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स यहाँ पर कंटिन्यूसली हमारे इन्वेस्टर्स को मिल रहे हैं। इन सब के साथ में अगर आप यहाँ पर स्विंग ट्रेड का भी बेनिफिट लेना चाहते हैं तो स्विंग ट्रेड का बेनिफिट लेने के लिए आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करी गई है फ्री डीमेट अकाउंट ओपन की अपस्टॉक्स, उसे ओपन करके आप हमारी मेल आईडी पर यहाँ पर मेल कर सकते हैं, अपना नाम और अपनी डिटेल्स वहाँ पर शेयर कर सकते हैं ताकि आपको स्विंग ट्रेड भी वहाँ से प्रोवाइड करी जाएगी। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें ताकि यहाँ पर हमें अप्रिशिएशन मिले और हम आने वाले टाइम में आपके लिए और बेटर इन्फॉर्मेशंस यहाँ पर लेकर आ पाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।